नमस्ते दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आप Facebook Page यूज़ करते हो, अगर आपने अपने Facebook अकाउंट में अगर कोई सा भी Facebook Page क्रिएट करके रखा है और अगर आपने अपने Facebook Page में अगर किसी को एक्सेस दे के रखा है, जैसे अगर आप किसी को अपना एक्सेस दे देते हैं अपने Facebook Page का, तो आपके Facebook Page में कोई सा भी फोटो डिलीट कर सकता है, कोई सा भी आपने पोस्ट किया होगा उसको डिलीट कर सकता है, किसी भी रील्स को डिलीट कर सकता है, उसमें कोई सा भी नया पोस्ट अपलोड कर सकता है। तो अगर आपने किसी को ऐसा अपने Facebook Page में एक्सेस दे के रखा है तो आप उसको रिमूव कैसे कर सकते हैं, इस वीडियो में आपको पूरा प्रोसेस बताऊंगा। और मैंने जिसको भी अपने Facebook Page का एक्सेस दे के रखा है मैं उसको यहाँ पे डिलीट करके दिखाऊंगा और आपको पूरा प्रोसेस बताऊंगा कि आप भी अपना Facebook Page का एक्सेस कैसे डिलीट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें अपना Facebook अकाउंट ओपन कर लेना है। उसके बाद आप जिस भी Facebook Page का एक्सेस आप डिलीट करना चाहते हैं आपको उस Facebook Page को यहाँ से ओपन कर लेना है। तो मैं अपना Facebook Page यहाँ से लॉगिन कर लेता हूँ। उसके बाद हमें अपने प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और हमें यहाँ से नीचे आ जाना है। उसके बाद हमें नीचे में जो ऑप्शन आ रहा है सेटिंग्स एंड प्राइवेसी, हमें इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद हमें सेटिंग्स पर क्लिक कर देना है। उसके बाद हमें पेज सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद हमें यहाँ से नीचे आ जाना है और आप यहाँ पे देख सकते हैं हमें यहाँ पे जो ऑप्शन आ रहा है न्यू पेजेस एक्सपीरियंस, हमें यहाँ पे जो पहला ऑप्शन आ रहा है पेज एक्सेस, हमें इस पर क्लिक कर देना है। आप देख सकते हैं मैंने जिसको भी अपना Facebook Page का एक्सेस देख रखा है शो कर रहा है। मैंने अपने भाई जिसका नाम राहुल साहू है, मैंने इसको यहाँ पे अपना एक्सेस दे के रखा है। तो हमें इसको डिलीट करने के लिए थ्री डॉट का ऑप्शन आ रहा है, हमें इस पर क्लिक कर देना है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं हमें यहाँ पे तीन ऑप्शन हो रहे हैं, view access, edit access, remove from page. तो हमें अपने Facebook Page के एक्सेस को डिलीट करने के लिए हमें Remove From Page पर क्लिक कर देना है और आपके Facebook अकाउंट का जो भी पासवर्ड होगा आपको यहाँ पे अपना पासवर्ड इंटर कर देना है। मैंने अपना पूरा पासवर्ड यहाँ पर इंटर कर दिया है। उसके बाद हमें कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों मेरा Facebook Page जो है चौदह दिन के लिए रिस्ट्रिक्टेड मोड में है, मैं कुछ भी इसमें अभी चेंजेस नहीं कर सकता। तो अगर आपने अपने Facebook Page का अगर किसी को एक्सेस दे के रखा है तो आप जो जो भी मैंने कंडीशंस बताया है, जो जो भी प्रोसेस बताया है, आप उसको फॉलो कर सकते हैं। उसके बाद आप अपने एक्सेस को डिलीट कर पाएंगे। तो दोस्तों अभी जो मेरा Facebook Page है रिस्ट्रिक्टेड मोड में है, चौदह दिन तक मैं इसमें कुछ भी नहीं कर सकता, ना पोस्ट अपलोड कर सकता हूँ, ना वीडियो अपलोड कर सकता हूँ, ना ही इसके सेटिंग्स में कुछ चेंजेस कर सकता हूँ। और अगर वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें।